तो दोस्तों, चीन की जो मीडिया है वो अब भारत के हाइपरसोनिक प्रोग्राम के पीछे लग चुकी है और चीन की भोपू मीडिया की तरफ से ऐसा दावा ठोका जा रहा है कि चीन ने एक ऐसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीक बना ली है जिसके माध्यम से हाइपरसोनिक मिसाइल को आसानी से रोका जा सकता है। और चीन की यह जो रक्षा प्रणाली है वो इतनी ताकतवर है कि इसके माध्यम से पाँच मैक से लेकर बारह मैक तक की स्पीड वाली हाइपरसोनिक मिसाइल को चीन अपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीक के माध्यम से आसानी से रोक सकता है। और इसके बारे में चीन की भोंपू मीडिया ने साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के अंतर्गत एक बहुत बड़ी जानकारी साझा करी है, जिसका आप स्क्रीनशॉट स्क्रीन पर भी देख सकते हो, जिसके माध्यम से चीन ने ऐसा दावा ठोका है कि उसने हाइपरसोनिक मिसाइल को रोकने के लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तकनीक को विकसित कर लिया है, जो कि हाइपरसोनिक मिसाइल के लॉन्च होने के 15 सेकंड के बाद में ही हाइपरसोनिक मिसाइल से जुड़ी सारी जानकारी चीन को दे सकता है। और इस मिसाइल को चीन अपनी इंटरसेप्टर मिसाइल से महज दो सेकंड के अंदर आठ किलोमीटर के दायरे में नष्ट कर सकता है। और दोस्तों, यह जो खबर है वो भारत की हाइपरसोनिक मिसाइल प्रोग्राम के लिए बहुत ही बुरी हो सकती है, क्योंकि भारत अभी तक किसी भी प्रकार की पुख्ता हाइपरसोनिक मिसाइल को नहीं बना पाया है और चीन ने हाइपरसोनिक मिसाइल को मारने वाली मिसाइल बनाने का दावा ठोक दिया है। हालाँकि पूरी दुनिया में केवल रूस का S five hundred air defence system ही ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि हाइपरसोनिक मिसाइल को मार सकता है। और हो सकता है कि चीन ने इस एस फाइव हंड्रेड की कुछ ना कुछ तकनीक रूस से चुरा ली हो और इसी तकनीक के माध्यम से चाइना ने अपना जो हाइपरसोनिक मिसाइल को मारने वाला एयर डिफेंस सिस्टम बनाया है उसको बनाया हो। फिलहाल में आप सभी भी जानते हो कि चीन कोई भी तकनीक को खुद डेवलप नहीं करता है, दूसरे देशों से चुराता है। फिलहाल में चीन की तरफ से ऐसे किसी भी मिसाइल का भी फिलहाल में परीक्षण तो नहीं किया गया है, परंतु आगे चलकर चीन की भोंपू मीडिया की पोल खुल ही जाएगी कि चीन ने किस मिसाइल को बनाया था। खैर, आप सभी के इस टॉपिक पर क्या राय है और क्या चीन ने ऐसी इंटरसेप्टर मिसाइल को वाकई बना लिया होगा? कमेंट बॉक्स में फिर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।